पंजाब के एक छोटे से गांव में दो बहनें रहती हैं, जैस्मीन और तेजो। तेजो को अपने गांव और देश से बहुत ज़्यादा प्यार है, वो अपनी सारी ज़िंदगी अपने देश में ही रहना चाहती है। तो दूसरी तरफ जैस्मीन का सपना है कनाडा। वो एक ऐसे एनआरआई से शादी करना चाहती है जिसके साथ वह शादी के बाद कनाडा जा सके।
मेरा तो बस इक्को ही सपना है, कनाडा। और मेरा सपना है अपने देश में रहना, अपने देश का नाम करना।
इसी कहानी का हीरो है फतेह, जो जैस्मीन से बहुत ज़्यादा प्यार करता है। फतेह बॉक्सर है और उसका कनाडा जाने का कभी कोई प्लान नहीं है, लेकिन वो जैस्मीन से प्यार करता है और जब उसे ये पता चलता है कि जैस्मीन का सपना कनाडा जाना है तो उसका सपना भी यही बन जाता है, क्योंकि वो जैस्मीन के सपने को पूरा करने के लिए कुछ भी कर सकता है।
जैस्मीन आई लव यू, मैं तुझसे बहुत प्यार करता हूँ। देख फतेह, मैं सिर्फ कनाडा से प्यार करती हूँ। अगर तू मुझे कनाडा ले जा सकता है तो मैं तुझसे भी प्यार करती हूँ। बता, ले जा पाएगा मुझे कनाडा?
जिसके बाद फतेह का एक ही सपना बन जाता है कि कनाडा जाने के लिए जॉब इंटरव्यू क्रैक करना, और काफ़ी इंटरव्यूज़ देने के बाद फतेह कनाडा की जॉब क्रैक कर लेता है।
जैस्मीन, मैं तुझे कनाडा ले जाऊंगा। मेरे जॉब इंटरव्यू क्रैक हो चुका है। अब बस हमारी शादी हो जाए जल्दी से जल्दी और फिर नेक्स्ट डे ही हम कनाडा चलेंगे। वाह फतेह, तूने तो कमाल कर दिया, मेरा दिल जीत लिया तूने। बस अब जल्दी से हमारी शादी हो जाए।
जिसके बाद दोनों परिवार आपस में बातचीत कर कर रिश्ता तय करते हैं और शादी का मुहूर्त आ जाता है। लेकिन उसी दिन फतेह को पता चलता है कि जिस कंपनी में उसने इंटरव्यू क्रैक किया है वो कंपनी बैंकरप्ट हो चुकी है, जिस वजह से वो अभी ज्वाइनिंग नहीं करा सकते फतेह को। ये बात फतेह जैस्मीन को बताने की कोशिश तो करता है, लेकिन शादी के फंक्शंस की वजह से वो जैस्मीन को ये बात नहीं बता पाता। लेकिन जब शादी हो रही होती है तो मंडप पर वो धीरे से जैस्मीन को ये बात बता देता है कि वो अभी कनाडा नहीं जा सकता।
क्या फतेह, तूने मुझसे इतना बड़ा झूठ बोला? तूने बोला जॉब इंटरव्यू क्रैक हो गया, वो सब तेरा झूठ था, और अब तू झूठ को बचाने के लिए एक और झूठ बोल रहा है। जैस्मीन, मैंने झूठ नहीं बोला था, मैं तुझसे बहुत प्यार करता हूँ, मैं झूठ क्यों बोलूँगा? देख फतेह, तू कुछ भी बोले, कनाडा से ऊपर मेरे लिए कुछ भी नहीं है, तू भी नहीं, और मैं ये शादी तोड़ रही हूँ।
जैस्मीन ये शादी तोड़कर चली जाती है और अब दोनों परिवारों की इज्जत बचाने के लिए फतेह और तेजो ये फैसला लेते हैं कि वो दोनों एक दूसरे से शादी करेंगे। और इस तरीके से हो जाती है तेजो और फतेह की शादी, जो एक दूसरे से अभी प्यार नहीं करते। लेकिन क्या ये दोनों एक दूसरे के हो पाएंगे, कर पाएंगे एक दूसरे से प्यार?